राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और उससे पहले राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार का ये फैसला कि प्रदेश में इस साल छात्र संघ के चुनाव नहीं होंगे, सभी को भाया नहीं है। और जिनको नहीं भाया उनमें मुख्य तौर पर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल हैं। हनुमान बेनीवाल ने राज्य की अशोक गहलोत सरकार के इस फैसले का कड़ा विरोध किया है। उन्होंने कहा है कि राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार डर से सताए हुए है, उसको लगता है कि वो विधानसभा के चुनाव में हार सकती है और विधानसभा के चुनाव से पहले उसके खिलाफ माहौल ना बने, इसीलिए वो छात्र संघ का चुनाव नहीं करवा रही है। उसने कहा कि अगर चुनाव होता तो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी चुनाव में कूद जाती और उस डर की वजह से प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार चुनाव नहीं करवा रही है। आज अलवर में हनुमान बेनीवाल की पार्टी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के द्वारा युवा हुंकार रैली का आयोजन करना प्रस्तावित था और जिस तरह से हनुमान बेनीवाल इस मुद्दे पर बार-बार मुखर हो रहे थे, उससे साफ है कि वो इस मुद्दे को एक बड़ा मुद्दा बनाना चाहते हैं और न केवल अशोक गहलोत सरकार को पर राजस्थान में भाजपा को भी इसी मुद्दे पर घेरने में जुटे हुए थे। उनका कहना था कि भाजपा और कांग्रेस की मिली भगत है जिसके तहत राजस्थान में छात्र संघ के चुनाव नहीं करवाए जा रहे। उन्होंने कहा कि राजस्थान के अशोक गहलोत सरकार लिंगदोह कमेटी का हवाला दे रही है, पर जिस तरह से चुनाव को रद्द करवाया गया है या नहीं होने दिया जा रहा, उससे साफ है कि राजस्थान की गहलोत सरकार डर गई है। छात्र संघ चुनाव के चलते जो माहौल बन सकता था प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ, उससे डर गई है, जिसकी वजह से राजस्थान में चुनाव नहीं करवाए जा रहे हैं। हालांकि जो आदेश की कॉपी सामने आई थी उसमें बीजेपी के कार्यकाल के दौरान जो चुनाव नहीं हुए थे, यानी कि वसुंधरा राजे के कार्यकाल के दौरान जो छात्र संघ के चुनाव नहीं हुए थे, उसका भी हवाला दिया गया था। पर प्रदेश में इस साल छात्र संघ के चुनाव ना होना ना केवल उन छात्र नेताओं के लिए एक तरह से आ, एक बड़ा आ, एक ऐसा पहलू बनकर सामने आया है जो उनको एक उनकी एक रोड़े की तरह लग रहा है, पर जो राजनीतिक पार्टियां हैं जैसे कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी है जिसका एक बड़ा वोट बेस युवाओं से आता है, उन छात्र छात्राओं से आता है जो कि कॉलेज जाते हैं और जो लीडरशिप है, जिनकी यंग लीडरशिप है, खुद हनुमान बेनीवाल अपने आप को एक युवाओं का नेता मानते हैं, नागौर से सांसद हैं, इस पार्टी के राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के एक सांसद के अलावा तीन विधायक भी हैं और उसका एक जो सपोर्ट बेस है, जो युवा सपोर्ट बेस है, उसको वो एक तरह से नाराज़ नहीं करना चाहते, जिसकी वजह से आज उसने युवा हुंकार रैली अलवर में निकालने का प्लान किया और उससे पहले कई बार वो इस मुद्दे को लेकर मुखर हो चुके हैं और कह चुके हैं कि राजस्थान में अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे बीजेपी और कांग्रेस की मिली भगत है, जिसके चलते प्रदेश में छात्र संघ के चुनाव नहीं करवाए जा रहे। हालांकि सचिन पायलट भी पहले कई मुद्दों पर मुखर रहे हैं, पर पिछले कुछ समय से प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार के कई ऐसे मुद्दे जो कि विवादास्पद कहे जा सकते हैं, उस पर अपनी जुबान उस तरह से नहीं खोल रहे जिस तरह से वो पहले खोलते आ रहे थे। भले ही वो पेपर लीक का मुद्दा हो, धांधली का मुद्दा हो, भ्रष्टाचार का मुद्दा हो। इसी साल जनवरी के महीने में और उसके बाद भी कई बार सचिन पायलट इन मुद्दों पर प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार को घेरने में जुटे हुए थे। पर पिछले कुछ समय से जब से आ, उनकी दिल्ली में बैठक हुई है, उनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी समेत कई अन्य नेताओं से मुलाकात हुई है, उसके बाद से ऐसा लग रहा है कि सचिन पायलट पहले की तरह इस मुद्दे पर मुखर नहीं है। और इसको लेकर भी hanuman beniwal कटाक्ष कर चुके हैं कि राजनीतिक तौर पर अशोक गहलोत ने सचिन पायलट को ख़त्म कर दिया है, उनका राजनीतिक करियर या फिर उनकी जो बिसात है उसको समाप्त कर दिया है। और राजस्थान में उनका कहना है कि वो एक नेता हैं जो कि युवाओं की बात हो, वंचितों की बात हो, पीड़ितों की बात हो, उनके मुद्दों को लेकर सबसे मुखर तौर पर सामने आ रहे हैं। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ मैं देवंकुर वधावन, जयपुर से chunav aaj tak के लिए।